तो देश में कोरोना संक्रमण पर काबू पाने के लिए तेजी से कोविड टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। देश में फिलहाल अधिकतर लोगों को कोविशील्ड वैक्सीन दी जा चुकी है, लेकिन इससे जुड़ी एक खबर ने विदेश जाने की तैयारी करने वाले यात्रियों की चिंता बढ़ा दी। दरअसल कोविशील्ड को अभी कई देशों ने अपने यहाँ मान्यता नहीं दी। वहीं कोविशील्ड वैक्सीन लगवाने वाले यात्रियों को यूरोपीय संघ के देश अपने यहाँ आने की इजाजत नहीं देंगे। यूरोपीय संघ के कई सदस्य देशों ने डिजिटल वैक्सीन पासपोर्ट जारी करना शुरू कर दिया, जो यूरोपीय लोगों को काम या पर्यटन के लिए स्वतंत्र रूप से आने जाने की अनुमति देगा। वैक्सीन पासपोर्ट इस बात के प्रमाण के रूप में काम करेगा कि किसी व्यक्ति को कोरोना वायरस से प्रतिरक्षा देने वाला टीका लग गया है। यूरोपीय संघ ने पहले कहा था कि सदस्य देशों को कोविड 19 वैक्सीन के प्रकार की परवाह किए बिना प्रमाण पत्र जारी करना चाहिए, लेकिन ग्रीन पास की तकनीकी विशेषताओं से संकेत मिल रहे हैं कि यह ईयू व्यापी विपणन प्राधिकरण से प्राप्त करने वाले कोविड टीकों तक ही सीमित होगा। तो उत्तर प्रदेश में जैसे जैसे विधानसभा चुनाव नजदीक आ रहे हैं, वैसे वैसे रोज नए सियासी समीकरण बन और बिगड़ रहे हैं। प्रदेश में जहां बीजेपी एक बार फिर योगी आदित्यनाथ के चेहरे पर चुनावी रणभूमि में जाने को तैयार है, तो विपक्ष अभी तक गठबंधन की राजनीति में उलझता नजर आ रहा। इस बीच चुनाव से पहले एक और बड़ी खबर आई। एआईएमआईएम के मुखिया असदुद्दीन ओवैसी ने उत्तर प्रदेश में 100 सीटों पर लड़ने का ऐलान किया। ओवैसी ने कहा है कि उनकी पार्टी का अभी तक सिर्फ ओम प्रकाश राजभर की पार्टी के साथ गठबंधन है। ओवैसी ने ट्वीट किया, उत्तर प्रदेश चुनाव को लेकर मैं कुछ बातें आपके सामने रख रहा हूं। हमने फैसला लिया है, हम 100 सीटों पर अपना उम्मीदवार खड़ा करेंगे। पार्टी ने उम्मीदवारों को चुनने की प्रक्रिया शुरू कर दी। हमने उम्मीदवार आवेदन पत्र भी जारी कर दिए। हम ओम प्रकाश राजभर साहब भागीदारी संकल्प मोर्चा के साथ हैं। हमारी और किसी पार्टी से चुनाव या गठबंधन के सिलसिले में कोई बात नहीं हुई। उत्तर प्रदेश के प्रयागराज से इस वक्त की बड़ी खबर आप तक पहुंचाएंगे। घर से गायब किशोर का शव मिल चुका है। गांव के बाहर किशोर का शव मिला है। कल शाम से घर से लापता था किशोर। परिजनों ने हत्या कर फेंकने का आरोप लगाया। घुरपुर के सुक्खू का यह मामला है, जहां पर आपको बताते चलें कल शाम युवक जो है वो गायब हो गया था और आज उसका शव गांव के बाहर बरामद कर लिया गया है। परिजनों का आरोप है कि पहले युवक की हत्या की गई, उसके बाद गांव के बाहर उसका शव जो है वो फेंक दिया गया। बड़ी खबर है आपके टेलीविजन स्क्रीन पर। आपको बताते चले, परिजनों ने हत्या कर फेंकने का आरोप लगाया है। परिजनों ने कहा है कि पहले युवक की हत्या की गई, बच्चों की हत्या की गई, उसके बाद उसका जो शव था वो गांव किनारे फेंक दिया गया। सुक्खू का ये पूरा मामला बताया जा रहा है आपके टेलीविजन स्क्रीन पर जो है प्रयागराज से बड़ी खबर है। प्रयागराज में एक युवक की हत्या करने का, निर्मम हत्या करने का मामला सामने आया।